आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है कार्यक्रम आजकल। विषय, अन्नदाताओं का स्वर्णिम मध्यप्रदेश। आलेख, कमल पटेल, मंत्री, किसान कल्याण और कृषि विभाग, मध्यप्रदेश शासन। वाचन स्वर, प्रशांत सेंगर। अन्नदाताओं की खुशहाली और बेहतरी के लिए नित्य नए आयाम स्थापित करता हुआ हमारा मध्यप्रदेश प्रगति का स्वर्णिम इतिहास गढ़ रहा है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI का अन्नदाताओं के प्रति असीम स्नेह सरकार की योजनाओं में भी निरंतर दिखाई देने लगा है। देश का हृदय स्थल मध्यप्रदेश भी प्रधानमंत्री के सपनों को साकार करने के लिए कृत संकल्पित रहा है। खासकर पिछले पंद्रह महीनों में हमने देश में अग्रणी रहकर हमारे अन्नदाताओं को बड़ा लाभ दिया है। बीते वर्ष खरीफ फसल 2020 और रबी फसल 2020-21 में किसानों को प्राकृतिक आपदा का सामना करना पड़ा था, जिस कारण उनकी फसलों को खासा नुकसान पहुंचा था। तभी हमने रविवार को भी बैंक खुलवाकर किसानों की फसलों का बीमा करवाया था। अब किसानों के चेहरों पर खासी चमक है, क्योंकि जहां मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पिछले दिनों बैतूल में उनचास लाख बीमा दावों की सात हजार छह सौ पंद्रह करोड़ रुपए की राशि का उनचास लाख पिचासी हजार किसानों को भुगतान किया है, वहीं किसानों को सरकारी योजनाओं की सुविधाओं के साथ साथ बीमा का लाभ भी मिलने लगा है। इसी कारण अब अन्नदाता भी कृषि उत्पादन के क्षेत्र में शानदार परिणाम देकर हमारे प्रदेश का गौरव निरंतर बढ़ाते जा रहे हैं। यहाँ सरकार ने भी उत्पादन में वृद्धि के लिए कई रचनात्मक प्रयास किए हैं। इन्हीं में से एक है किसानों के उत्थान के लिए भारत सरकार की एफपीओ योजना। इस योजना के अंतर्गत मध्यप्रदेश के हजारों किसान लाभान्वित हो रहे हैं और अब प्रदेश में बाकी किसान भी निरंतर एफपीओ के माध्यम से जोड़े जा रहे हैं। इस योजना की मदद से किसान अब संगठन बनाकर कारोबारी की तरह काम कर सकते हैं। इधर मध्यप्रदेश के मुखिया और प्रदेश के कृषि मंत्री दोनों के ही किसान होने का बड़ा प्रतिफल मिला है। इसी के चलते आज एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड में नौ सौ अड़तीस दशमलव आठ चार करोड़ रुपए की राशि हितग्राहियों के खाते में वितरित करते हुए मध्यप्रदेश राशि व्यय करने में देश में प्रथम स्थान पर है। प्रदेश सरकार प्रधानमंत्री श्री मोदी के सपनों के अनुरूप आत्मनिर्भर भारत के सपने को पूरा करने के लिए भी मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के मार्गदर्शन में निरंतर काम कर रही है। आज मध्यप्रदेश जैविक खेती के मामले में नंबर वन स्थान पर है और देश में 40 प्रतिशत से अधिक जैविक खेती मध्यप्रदेश में हो रही है। वर्तमान में प्रदेश में सत्रह दशमलव तीन एक लाख हेक्टेयर क्षेत्र में जैविक खेती की जा रही है। जैविक खेती के प्रोत्साहन के लिए निन्यानवे हजार हेक्टेयर क्षेत्र में भारतीय प्राकृतिक कृषि के क्लस्टर भी क्रियान्वित किए जा रहे हैं। इनमें खाद्यान्न फसलें, दलहन, तिलहन, सब्जियां तथा बागान वाली फसलों के उत्पादन को निरंतर प्रोत्साहित किया जा रहा है। इन सब फसलों में जैविक खेती को बढ़ावा मुख्यतः उपभोक्ता को बेहतर पोषण उपलब्ध कराने के लक्ष्य को दृष्टिगत रखकर दिया जा रहा है।
प्रदेश सरकार किसानों के साथ कदम दर कदम हर समय खड़ी है। इसी क्रम में सरकार द्वारा ओलावृष्टि से फसलों के नुकसान के साथ ही पशुधन की हानि पर भी मुआवजा राशि प्रदान की जा रही है। प्रदेश में ओलावृष्टि से जिन किसानों को 50 प्रतिशत से अधिक नुकसान हुआ है, उन्हें तीस हजार रुपए प्रति हेक्टेयर राहत राशि देने का निर्णय लिया गया है। प्रदेश में जहां भी ओलावृष्टि से किसानों के पशुओं की मृत्यु हुई है, उन्हें गाय भैंस की मृत्यु पर तीस हजार रुपए, बैल भैंसे की मृत्यु पर पच्चीस हजार रुपए और बछड़ा बछड़ी की मृत्यु पर सोलह हजार रुपए तथा भेड़ बकरी की मृत्यु पर तीन हजार रुपए राहत राशि देने का प्रावधान किया गया है। इसी तरह फसल खरीदी के क्षेत्र में प्रदेश इस साल धान की खरीदी में एक नया रिकॉर्ड बना चुका है। खरीफ मार्केटिंग सीजन में 2020-21 में सैंतीस दशमलव दो सात लाख मीट्रिक टन धान की खरीदी की गई थी और फिलहाल भी प्रदेश में धान की खरीदी जारी है। आशा है कि 2022 में धान खरीदी में प्रदेश एक और बड़ा कीर्तिमान बनाएगा। इसी तरह प्रदेश सरकार ने विगत पंद्रह महीनों में किसानों के हित में बड़े ही महत्वपूर्ण निर्णय लेते हुए वन ग्रामों के किसानों को भी राजस्व ग्रामों के किसानों के भांति ही फसल बीमा योजना का लाभ दिलाने का बड़ा ही खास निर्णय लिया है। अब सभी किसानों को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का लाभ मिलने लगा है। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि किसानों की आय को दुगना करने और आत्मनिर्भर भारत तथा आत्मनिर्भर मध्यप्रदेश के प्रधानमंत्री श्री मोदी और मुख्यमंत्री श्री चौहान के संकल्प को पूरा करने में इन कदमों से बड़ी मदद मिलेगी। इसके साथ ही आज का आजकल कार्यक्रम समाप्त होता है। नमस्कार।